बच्चों, जब हम व्यवसाय के अंतर्गत बनाए जाने वाले लेखों की बात करते हैं तो वहाँ सबसे पहली बात आती है पुस्तपालन और लेखा कर्म की, यानी कि बुक कीपिंग एंड ACCOUNTANCY की। तो क्या है बुक कीपिंग एंड ACCOUNTANCY, पुस्तपालन और लेखा कर्म, जानेंगे हम इस अध्याय में। आप देखते होंगे कि सामान्य व्यवहार में जब आप कहीं किसी दुकान में कोई सामान खरीदने जाते हैं तो वो व्यापारी जो भी आपको सामान बेचता है उसके साथ उसका मूल्य लेता है और साथ में आपको एक बिल देता है। कई बार वो स्वयं बिल देता है और कई बार आपके मांगने पर देता है। इस बिल के द्वारा उसे ये पता चलता है कि उसने आपको कितने का माल बेचा। अब वो व्यापारी सिर्फ किसी आपको या एक व्यक्ति को ही माल नहीं बेचता, वो दिन भर में ऐसे बहुत से ट्रांजैक्शंस करता है। तो इन व्यवहारों को वो याद कैसे रखे? इन व्यवहारों को याद रखने के लिए ही वो बुक कीपिंग यानी कि पुस्तपालन का सहारा लेता है। वास्तव में जब हम देखते हैं कि पुस्तपालन और लेखांकन क्या है तो ये दोनों चीज़ें एक जैसी लगती हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा है नहीं। पुस्तपालन और लेखांकन दोनों के कार्यक्षेत्र अपने आप में अलग-अलग हैं। जब हम बात पुस्तपालन की करते हैं तो पुस्तपालन के अंतर्गत हम केवल उन्हीं पुस्तकों के बारे में जानते हैं जो पुस्तक अलग-अलग नाम से व्यापारियों के पास रखी जाती है और जिनमें प्रारंभिक लेखे किए जाते हैं। वास्तव में ये सिर्फ एक विवरण होता है जो एक व्यवसाय में जो व्यवहार किए जा रहे हैं, माल का क्रय या विक्रय किया जा रहा है, उनका लेखा रखता है। पुस्तपालन को और अधिक अच्छे से जानने के लिए आइए इसके कुछ परिभाषाओं का अध्ययन करते हैं।
रोकड़ तथा दूसरा पक्षकार रोकड़ लगाने वाला राजेश होगा। जहाँ एक ओर रोकड़ संपत्ति, वहीं दूसरी ओर रोकड़ पूंजी के रूप में व्यापार का दायित्व माना जाएगा। अतः व्यवहार का समीकरण होगा संपत्ति बराबर दायित्व। संपूर्ण व्यावसायिक व्यवहारों या लेनदार लेन देनों को भी इसी मान्यता या सिद्धांत के आधार पर लिखा जाता है। लेखाकर्म की दोहरा लेखा प्रणाली का जन्म इसी सिद्धांत के आधार पर हुआ। यही कारण है कि बैलेंस शीट जब बनाई जाती है तो संपत्ति और दायित्व दोनों पक्षों का योग सदैव समान रहता है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार इन परिभाषाओं में विभिन्न विद्वानों ने पुस्तपालन के बारे में नई-नई बातें कही हैं। ओवरऑल चारों जो डेफिनेशन हमने देखी है उनका हम विश्लेषण करें तो इनमें से जो कुछ महत्वपूर्ण बातें पुस्तपालन के बारे में निकल आती हैं वो कुछ बिंदुओं के आधार पर हम इस तरह से स्पष्ट कर सकते हैं।
जैसे सबसे पहला बिंदु जो है वो कहता है कि समुचित ढंग से लिखना, यानी कि कई विद्वानों ने ये माना है कि व्यापार व्यवहार में जो चीज़ें होती है, जो व्यवहार होते हैं, क्रय विक्रय होते हैं, उनको यत्र तत्र कहीं भी नहीं लिख देना है, उनको कहीं ना कहीं समुचित ढंग से बहुत अच्छी तरीके से लिखना है। पुस्तपालन। अब वैसे ही एक बात निकल के आती है कि मौद्रिक पहलू, यानी कि केवल उन्हीं व्यवहारों को लिखना है जिन्हें हम मुद्रा में व्यक्त कर सकें। रोकड़ से संबंधित जो लेन देन आय व्यय हैं, केवल उन्हीं व्यवहारों को इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। तीसरी जो बात यहाँ पर निकल के आती है वो है कि कुछ निश्चित नियम और सिद्धांत। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि वास्तव में ये जो पुस्तपालन है इसमें लेखा कहीं भी नहीं कर देना है, बल्कि कुछ निश्चित नियमों और सिद्धांतों का पालन करते हुए ही हमको लेखा करना है, जिन्हें हम आगे आने वाले अध्यायों में लेखांकन के सिद्धांत के रूप में पढ़ेंगे। चौथी एक बात जो सामने निकल के आती है वो है विज्ञान और कला दोनों मानना। सभी अर्थशास्त्रियों ने माना है कि पुस्तपालन विज्ञान भी है और कला भी है। ऐसा क्यों, ये हम अपने आगे आने वाले चैप्टर में और अच्छे से पढ़ेंगे। अब यहाँ पर पुस्तपालन के बाद अगर हम लेखांकन की बात करें तो हम ये कह सकते हैं साधारण शब्दों में कि जहाँ पर पुस्तपालन का कार्य समाप्त हो जाता है वहाँ से लेखांकन का कार्य प्रारंभ हो जाता है। यानी पुस्तपालन के अंतर्गत हम कुछ निश्चित प्रकार के पुस्तकों का निर्माण करते हैं और उन निश्चित पुस्तकों में जो दैनिक व्यवहार हो रहे हैं व्यापार में, उनको हम केवल अंकित कर लेते हैं। उससे हम कोई लाभ हानि या आय व्यय का परिणाम नहीं निकाल पाते। लेकिन जब हम उन व्यवहारों को अलग-अलग लेखों में अंकित कर लेते हैं, उसके बाद जो हम उनका विश्लेषण करने का जो कार्य करते हैं, उनका जो परिणाम निकालने का जो हम कार्य करते हैं, वो सब कार्य करते हैं हम लेखांकन के अंतर्गत। आइए लेखांकन को और अच्छे से समझने के लिए इसकी कुछ परिभाषाओं का अध्ययन करते हैं।
अंतर्गत हम देखते हैं कि ये सिद्धांत लेखांकन अवधि में व्यवसाय द्वारा अर्जित आगम एवं किए गए व्ययों के लेखांकन संबंधी नियमावली को स्पष्ट करता है। लेखांकन अवधि में प्राप्तियों तथा किए गए व्ययों का निर्धारण किया जाना चाहिए एवं अवधि के आधार पर ही इनका लेखांकन किया जाना चाहिए। आगम एवं व्ययों के मिलान के समय निम्नलिखित तथ्य महत्वपूर्ण होते हैं। पहला, लाभ हानि खाते में जब आगम के किसी मद को आय पक्ष में लिखा जाता है तो उस आगम को अर्जित करने से संबंधित संपूर्ण व्यय के मदों को खाते के व्यय पक्ष में लिखा जाना चाहिए, चाहे इन व्ययों का नगद भुगतान किया गया हो या ये अदत्त व्यय हो।
दूसरा, जब आगामी वर्ष में से संबंधित आगम के व्ययों का भुगतान चल वर्ष में किया।
तो इन सभी परिभाषाओं से स्पष्ट हो जाता है कि किस प्रकार लेखा कर्म का कार्य जो है वो पुस्तपालन के बाद प्रारंभ होता है और पुस्तपालन में जो अलग-अलग वर्गीकृत लेखे बनाए गए हैं, उन वर्गीकृत लेखों से सूचनाओं को प्राप्त करके फिर लेखांकन का कार्य प्रारंभ किया जाता है। अब आइए एक नज़र डालते हैं कि लेखांकन की विशेषताएं क्या हैं। तो जब हम लेखांकन के विशेषताओं की बात करते हैं तो इसके अंतर्गत सबसे पहला बिंदु जो है वो कहता है कि कला और विज्ञान दोनों है। जैसे कि अभी हमने परिभाषाओं में भी देखा था, कला और विज्ञान दोनों मान लेना। यहाँ पर हम देखेंगे कि कला क्या है, जो किसी वस्तु, विषय वस्तु का सुव्यवस्थित अध्ययन करता है, और विज्ञान क्या है, जो किसी विषय वस्तु का क्रमबद्ध अध्ययन करता है, कारण परिणामों की व्याख्या करता है, वो विज्ञान है। तो यहाँ पर अगर हम लेखांकन के बारे में देखें तो हम देखते हैं कि लेखांकन की प्रकृति भी लगभग वैसी है। इसके अंतर्गत भी हम देखते हैं कि ये जो व्यापारिक व्यवहार है उनका सुव्यवस्थित अध्ययन करता है क्रमबद्ध रूप से। हम अभी आगे चल के देखेंगे कि किस तरह से हम अलग-अलग खातों में उनको बहुत अच्छे से सजा कर, जमा कर और अलग-अलग करके लिखते हैं। तो ये कला को प्रदर्शित करता है और कैसे हम इनका कारण, व्यावसायिक स्थिति का कारण निकालते हैं, फिर उसका परिणाम निकालते हैं। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ये लेखांकन जो है वो विज्ञान भी है। दूसरी इसकी विशेषता यह है कि वित्तीय व्यवहारों का उनकी प्रकृति के अनुसार लेखन। हम जो व्यापारिक व्यवहार होते हैं उनकी प्रकृति के अनुसार हम उनको अलग-अलग खातों में विभाजित करके लिखते हैं। जैसे क्रय की प्रकृति के व्यवहार अलग होंगे, विक्रय की प्रकृति के अलग होंगे, रोकड़ से संबंधित अलग होंगे, उधार व्यवहार से संबंधित व्यवहार जो होंगे वो अलग होंगे। तो यहाँ पर हम बहुत व्यवस्थित रूप से जो वित्तीय प्रकृति, जो लेखांकन होते हैं उनकी प्रकृति के अनुसार हम, हम उनका वर्गीकरण करते हैं और उसके बाद लेखे तैयार करते हैं। तीसरी इसकी एक विशेषता ये है कि मुद्रा के रूप में, जैसे कि हमने परिभाषाओं में भी देखा कि लेखांकन की जो प्रकृति है वो मौद्रिक है, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि हम उन्हीं व्यवहारों का लेखा करते हैं जिन्हें मुद्रा के रूप में यानी पैसे के रूप में हम अभिव्यक्त कर सकें। वैसे इसकी एक विशेषता ये भी देखने को मिलती है कि यहाँ पर हम व्यवहारों को व्यवस्थित क्रम में पूर्ण, शुद्ध और स्पष्ट रूप से या स्थायी रिकॉर्ड हम कह सकते हैं कि एक हम रखते हैं इसका। उसी प्रकार एक विशेषता ये कहती है कि निश्चित नियमावली एवं बहियों में इसका लेखा किया जाता है। आगे आने वाले अध्यायों में देखेंगे हम कि किस किस प्रकार के बहियों का प्रयोग हम अलग-अलग प्रकार के व्यापार व्यवहार के लिए करते हैं और उनमें किस किस नियमों को हम फॉलो करते हैं।
ठीक इसी प्रकार हम इसकी एक विशेषता देखते हैं कि व्यवहारों के परिणामों की व्याख्या भी करता है। हमने पुस्तक पालन के बारे में देखा कि वो अलग-अलग व्यवहारों को अलग-अलग पुस्तकों में लिखने के लिए बताता है कि किन व्यवहारों को किस पुस्तक में लिखा जाए। लेकिन लेखा कर्म के अंतर्गत हम देखते हैं कि ये जो व्यवहार हमने लिखे हैं, इनका लेखांकन हमने किया है, वास्तव में इसका परिणाम क्या निकलता है। तो ये सारे बिंदु थे लेखांकन के विशेषताओं के बारे में। अब हमने एक जो टॉपिक देखा था कि लेखांकन विज्ञान भी है और लेखांकन कला भी है, आइए उसको और अधिक अच्छे से विस्तृत रूप से जानने का प्रयास करते हैं। परीक्षा की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि क्या कारण है कि लेखांकन को कला और विज्ञान दोनों माना गया है, या ये भी एक विचारणीय तथ्य है कि क्या लेखांकन कला है या लेखांकन विज्ञान है या कला और विज्ञान दोनों है। तो अगर हम इसे कला माने तो सबसे पहले हमको ये जान लेना होगा कि वास्तव में कला मतलब क्या होता है। कला के सामान्य अर्थ को जाने तो कला का सामान्य अर्थ है किसी कार्य को सुव्यवस्थित ढंग से सजाकर, जमाकर, सर्वोत्तम विकल्प का चयन करके करना कला कहलाता है। अब अगर हम इसको लेखांकन में अप्लाई करके देखें तो हम देखते हैं कि अलग-अलग प्रकृति के जो व्यवहार होते हैं उनको हम कितनी अच्छी तरह से प्रारंभिक लेखों की पुस्तकों में, जैसे जनरल में, लेजर में, फिर ट्रायल बैलेंस में बहुत अच्छे तरीके से सुव्यवस्थित तरीके से जमा कर लिखते हैं। सर्वोत्तम विकल्प की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमारे पास बहुत से नियम, सिद्धांत और लेखांकन की विधियाँ होती हैं। उन विधियों में हमारा प्रयास रहता है कि हम श्रेष्ठ से श्रेष्ठ विकल्प का चयन करें। तो इन सभी तथ्यों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि लेखांकन कला है। दूसरी बात अगर हम विज्ञान की करें, हम ये देखें कि क्या लेखांकन विज्ञान है, तो सबसे पहले हमको विज्ञान क्या है इसके अर्थ को जान लेना होगा। विज्ञान यानी कि जो वास्तविक ज्ञान को प्रदर्शित करे, जो कारण और परिणामों की व्याख्या करे। तो इस आधार पर अगर हम लेखांकन की प्रकृति को देखें तो लगभग वैसी ही है, यानी यहाँ पर हम जो जिन खातों का निर्माण करते हैं उन उनके आधार पर हम व्यापार की वास्तविक स्थिति का पता लगा सकते हैं। और दूसरी बात, उन्हीं खातों के आधार पर हम जो व्यवसाय के परिणाम है कि व्यवसाय में लाभ हुई है या हानि हुई है, आय कितना है, व्यय कितना है, इन सभी चीज़ों का हम पता लगा सकते हैं। अब अगर हम बात करें पुस्तपालन और लेखा कर्म क्या है, दोनों में किस तरह की समानताएं हैं, क्या कारण है कि ये दोनों चीज़ें एक जैसी लगती हैं और क्या कारण है कि इनमें बहुत सारी विभिन्नताएं भी हैं।
अगर हम सबसे पहले बात करें पुस्तपालन की, तो पुस्तपालन क्या है? किसी भी कार्य को सुव्यवस्थित तरीके से लिखना, इसलिए लिख देना ताकि भविष्य में ज़रूरत पड़ने पर उसे याद रखा जा सके, उसे खोलकर देखकर वापस उस व्यापार व्यवहार का अध्ययन किया जा सके। तो ये सारे जो कार्य होते हैं वो पुस्तपालन के अंतर्गत आते हैं। अब अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो व्यापारिक लेन देनों को नियमानुसार क्रमबद्ध रूप से प्रारंभिक लेखों में लिखने की बात कही गई है, तो इसके अंतर्गत कौन-कौन से खाते, कौन-कौन से लेखों का निर्माण किया जाता है? तो सबसे पहले यहाँ पर आता है, तो सबसे पहले यहाँ पर आता है जनरल एंट्री यानी पंजी प्रविष्टि, उसके बाद लेजर यानी कि खाता बही, और तीसरा जो यहाँ पर हम उल्लेख करते हैं वो है बैलेंस निकालना, यानी कि जो खाता बही या लेजर हमने बनाया है उसका बैलेंस निकालना। और चौथा हम देखते हैं कि हमने यहाँ पर जो भी चीज़ें बनाई हैं, जो भी तथ्यों का उल्लेख हमने इनके अंतर्गत किया है, उनको विश्लेषण करके फिर उनका बैलेंस निकाल के फिर हम ट्रायल बैलेंस यानी तलपट का निर्माण हम यहाँ पर करते हैं। तो ये चार जो लेखे होते हैं वो प्रारंभिक लेखों के अंतर्गत आते हैं, या हम कह सकते हैं कि पुस्तपालन के अंतर्गत इनका निर्माण किया जाता है। अब जनरल क्या है, लेजर क्या है और किस तरह से ट्रायल बैलेंस का हम निर्माण करते हैं, कैसे हम लेजर से बैलेंस निकालते हैं, ये सारी चीज़ें हम आगे आने वाले अध्याय में काफ़ी विस्तार से जानेंगे। दूसरी बात अगर हम लेखांकन की करें तो सीधे-सीधे शब्दों में ये कह देना उचित होगा कि जहाँ पे पुस्तपालन का कार्य खत्म होता है, यानी कि जब हमने जनरल एंट्रीज कर ली, जनरल के आधार पर हमने लेजर बना लिया, लेजर के आधार पर हमने ट्रायल बैलेंस बना लिया यानी कि तलपट बना लिया, तो अब हमने यहाँ पर केवल विवरणात्मक अध्ययन किया, सिर्फ विवरणों को लिखा। हमने यहाँ पर किसी प्रकार का कोई लाभ हानि, आय व्यय, संपत्ति दायित्व का ब्यौरा यहाँ पर कहीं पे अभी तक हम जान नहीं पाए हैं। तो अब जो कार्य शुरू होगा लेखांकन का, उसका उद्देश्य यही होगा कि अब जो हम लेखे करेंगे उन लेखों के आधार पर हम आय व्यय, लाभ हानि और संपत्ति दायित्व का उचित विवरण जान पाएँ। तो कौन-कौन से ऐसे खाते होते हैं जिनके आधार पर हम लेखांकन का कार्य करते हैं और कारण और परिणामों की व्याख्या करते हैं? तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि सबसे पहले हम व्यापारिक और लाभ हानि खाता बनाते हैं, जिसका आधार होता है तलपट में जो दिए गए शेष होते हैं, साथ में आय व्यय होते हैं जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष व्ययों में और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आय में बटे होते हैं। आगे आने वाले अध्यायों में हम इनका काफ़ी विस्तार से अध्ययन करेंगे। फिलहाल हम जान लेते हैं कि कुछ इस तरह के प्रारूप होते हैं जिनके आधार पर हम व्यापार और लाभ हानि खातों का निर्माण करते हैं।
दूसरा यहाँ पे हम देखते हैं आर्थिक चिट्ठा हम बनाते हैं। जब हम व्यापार और लाभ हानि खाता बना लेते हैं तो व्यापार और लाभ हानि खाते के शेष के आधार पर और साथ में दिए गए समायोजनों के आधार पर हम आर्थिक चिट्ठी या बैलेंस शीट का निर्माण करते हैं, जिसका प्रारूप कुछ इस तरह से होता है। जब हम ये आर्थिक चिट्ठा हम बनाते हैं तो हम देखते हैं कि जो बैलेंस शीट होती है उसमें एक तरफ दायित्व और दूसरी तरफ हम संपत्ति लिखते हैं और लास्ट में हम ये देखते हैं कि जो टोटल है संपत्ति और दायित्व का वो दोनों समान आना चाहिए। तो इसका अर्थ हम ये मान लेते हैं कि हमने अभी तक जो प्रारंभिक लेखे किए हैं वो लगभग सही हैं। तीसरा जो हम यहाँ पे लेखा बनाते हैं वो है अशुद्धियों का सुधार, रेस्टिफिकेशन ऑफ एरर। यहाँ हम अशुद्धियों का संशोधन करते हैं। कई बार व्यापार में क्या होता है कि हम जनरल एंट्री तो कर लेते हैं, उसके आधार पर हम लेजर बना लेते हैं, तलपट बना लेते हैं, यहाँ तक हमसे अगर कोई त्रुटि हो गई है तो वो पकड़ में नहीं आती है। कई त्रुटियाँ ऐसी होती हैं जब हम देखते हैं कि हमारा बैलेंस शीट टैली हो जाता है, लेकिन कुछ ना कुछ इंटरनल जो मिस्टेक्स होती हैं वो इसमें बनी रहती हैं। जनरली ये त्रुटि गणितीय भी हो सकती है, तकनीकी संबंधी भी हो सकती है, ज्ञान संबंधी त्रुटियां भी हो सकती हैं। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि क्या है अशुद्धियों का संशोधन और किस प्रकार से इनमें प्रविष्टियां की जाती हैं। अगला जो इसके अंदर खाता हम बनाते हैं वो होता है समायोजन के लेखे। जैसे मैंने अभी बताया आपको कि जब हम व्यापार और लाभ हानि खाता बना लेते हैं तो उसके बाद हम व्यापार की स्थिति को देखते हुए कुछ समायोजन करते हैं। कई बार संपत्तियों के मूल्य में कमी आ जाती है, कई बार वृद्धि हो जाती है, कई बार दायित्वों के मूल्य में कमी वृद्धि आ जाती है, देनदार या लेनदार में कोई परिवर्तन आ जाता है। तो इन सभी विषयों को हम समायोजन के आधार पर आ, समायोजित करके फिर से हम अंतिम खाते बनाकर इनका हम आ, जो आ, पूरा जो कंप्लीट होता है प्रोसेस वो करते हैं। लेकिन यहाँ पर समायोजन के लिए कुछ अतिरिक्त प्रविष्टियाँ भी की जाती है। आगे आने वाले अध्यायों में हम देखेंगे कि कौन-कौन से प्रविष्टियाँ यहाँ की जाती हैं। अब इसी तरह सबसे आखिरी में जो हम बनाते हैं वो अंतिम खाते यानी कि फाइनल बैलेंस शीट बनाना और उसके आधार पे ये देखना कि जो हमारे व्यापार में संपत्ति और दायित्व है उनकी वास्तविक स्थिति क्या है। हालांकि पुस्तपालन और लेखाकर्म दोनों में अब तक जो हमने जाना दोनों के बारे में, तो उसके बारे में हम अंतर यहाँ पर अभी स्पष्ट रूप से समझ चुके हैं, लेकिन फिर भी इनमें कुछ आधार हैं जिनके आधार पर इनके अंतरों को और अधिक अच्छे से स्पष्ट किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कि पुस्तपालन और लेखा कर्म में क्या अंतर है।
पक्ष में पूर्व दत्त व्यय यानी प्रीपेड एक्सपेंस के रूप में प्रदर्शित किया जाना चाहिए। तीसरा, वर्ष के अंत में बचे हुए माल के स्कंद यानी क्लोजिंग स्टॉक की संपूर्ण लागत को आगामी वर्ष का लागत व्यय मानकर बहियों में प्रदर्शित किया जाना चाहिए। चौथा, ऐसे व्यय जो चल वर्ष के प्राप्तियों या आगम से संबंधित हैं तथा जिनका भुगतान आगामी वर्ष में किया जाना है, इन व्ययों को चल वर्ष के चिट्ठे यानी कि बैलेंस शीट के दायित्व पक्ष में अदत्त व्यय यानी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस के रूप में प्रदर्शित किया जाना चाहिए। AICPA के अनुसार सामान्यतः स्वीकृत लेखांकन सिद्धांत किसी समय इस विचार को व्यक्त करता है कि किन आर्थिक संसाधनों एवं उत्तरदायित्वों को संपत्ति एवं दायित्व के रूप में लिखा जाना चाहिए, इनके किन परिवर्तनों को लिखा जाना चाहिए, लेखाबद्ध संपत्तियों एवं दायित्वों तथा इसमें होने वाले परिवर्तनों को किस प्रकार मापा जाना चाहिए, कौन सी सूचना प्रकट की जानी चाहिए तथा इन्हें किस प्रकार प्रकट की जानी चाहिए और कौन से वित्तीय विवरण तैयार किए जाने चाहिए। लेखांकन सिद्धांत मनुष्यकृत है और ये अनुभव, तर्क और प्रयोग के आधार पर बनाए गए हैं। जब ये उपयोगी सिद्ध हो गए तब इन्हें लेखांकन सिद्धांत के रूप में स्वीकार कर लिया गया। ये सिद्धांत लोचप्रद है, दृढ़ नहीं है।